भले ही विज्ञान की मदद से हम इंसान ने बहुत तरक्की भी कर ली हो, लेकिन फिर भी हम अपनी बहुत सारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अपने नेचुरल वर्ल्ड पे ही डिपेंडेंट हैं। हम जितना भी खाना खाते हैं, वो भी हमें अपने आसपास के नेचुरल वर्ल्ड से ही मिलता है। हम ही नहीं, हमारे आसपास पाई जाने वाली बाकी सभी की सभी प्रजातियाँ भी किसी न किसी रूप में एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं। और समय के साथ साथ जैसे जैसे इस धरती के ऊपर जीवन का विकास होता गया वैसे वैसे इन सभी की सभी प्रजातियों के अंदर छोटे बड़े रिलेशनशिप्स बनने शुरू हो गए। और उन रिलेशनशिप्स या उन रिश्तों को आज हम अपने आसपास बहुत ही करीबी से देख सकते हैं। कुदरत में इन रिश्तों या संबंधों को अगर हम बारीकी से देखें तो बहुत सारे रिश्तों में दोनों प्रजातियों को एक दूसरे से फ़ायदा पहुंचता है और कई रिश्तों में सिर्फ एक ही प्रजाति को। ऐसे और भी बहुत सारे रिश्ते हैं जिनमें एक प्रजाति दूसरी प्रजाति को नुकसान भी पहुंचाती है। लेकिन प्रजातियों के आसपास के ये सभी तरह के संबंध कुदरत को चलाए रखने में बहुत ही ज़रूरी हैं और साथ में हम इंसानों की सभी की सभी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए भी। तो आज हम कुछ ऐसे ही रिश्तों के बारे में बातचीत करेंगे जो सदियों से हमारे आसपास ही बनते हुए आ रहे हैं। मेरे इस हाथ में अभी आप एक चिड़िया का नेस्ट देख रहे हैं और दूसरे हाथ में मैंने एक मकड़ी इस डब्बे के अंदर डाल के रखी हुई है। वैसे तो देखने में इन दोनों के अंदर कोई भी रिश्ता नहीं लगता, लेकिन अगर मैं ये बात आपसे कहूँ कि अगर धरती से मकड़ियाँ विलुप्त हो गई तो बहुत सारी चिड़ियाँ ऐसी हैं जो अपना नेस्ट कभी भी नहीं बना सकती, तो ये बात सुनने में शायद आपको अटपटी ज़रूर लग सकती है। तो इस नेस्ट को जब मैंने अपने गांव से इकट्ठा किया था तो इस नेस्ट का ये वाला कोना भी कुछ इसी तरीके से एक लकड़ी से यहाँ भी टिका हुआ था। तो जब मैं इसको अपने घर लेके आया तो मेरे दिमाग के अंदर एक सवाल आया कि आखिर इस चिड़िया ने इस नेस्ट को इस लकड़ी के ऊपर यहाँ से टिकाया कैसे? अगर इसी नेस्ट को मुझे इस लकड़ी के ऊपर टिकाना होता तो मैं सुई धागे की मदद से इसको बहुत आसानी से इस लकड़ी के ऊपर टिका देता, लेकिन आज तक मैंने किसी भी चिड़िया को सुई धागे की मदद लेते हुए नहीं देखा। तो बहुत सारी चिड़ियाँ क्या करती हैं, वो अपना नेस्ट बनाने से पहले सबसे पहली जो चीज़ करती हैं वो मकड़ियों के जाले को इकट्ठा करती हैं और अपने मुंह में लेके आती हैं। और जैसे इस लकड़ी के ऊपर इसने नेस्ट बनाया तो सबसे पहले वो इस लकड़ी के ऊपर मकड़ी के जा, जाले को लगाती है और उसके बाद बहुत सारे छोटे छोटे तिनकों को इकट्ठा करती है और फिर वहाँ पे उन तिनकों को घुसाती रहती है और पूरा का पूरा नेस्ट अपना बनाती है। तो सबसे पहले जो चिड़ियाएँ होती हैं वो नेस्ट बनाने से पहले अपने स्पाइडर वेब्स को इकट्ठा करती हैं। तो देखिए कि किस तरीके से एक मकड़ी सिर्फ और सिर्फ उस चिड़िया की मदद नहीं कर रही, वो इनडायरेक्टली हमारी भी मदद कर रही है। क्योंकि सोचिए कि वही चिड़िया बहुत सारे पेड़ों के जो बीज हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाती हैं और वहाँ पे वो नए नए पेड़ खिलते हैं, उनमें नए नए फ्रूट्स आते हैं और उन्हीं फ्रूट्स को हम इंसान अपने खाने के रूप में इस्तेमाल करते हैं।
तो अगली बार जब भी आपको कोई मकड़ी दिखे या फिर अगली बार आपको अपने बहुत ही खूबसूरत चिड़िया कोई दिखे जो आपको बहुत खूबसूरत लगती है, उसको देखने के बाद आप उन मकड़ियों को शुक्रिया अदा करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अब जैसे कि चिड़ियों की बातचीत हो ही रही है तो मैं एक और कहानी आपको सुनाना चाहूँगा चिड़िया और एक और जीव के बीच में। तो मेरे इन दोनों हाथों में आप एक तरफ देख सकते हैं कि मेरे हाथ में एक ये स्नेल शेल है और दूसरी तरफ ये है एक चिड़िया का अंडा। तो अगर मैं आपसे ये बात कहूँ कि धरती पे बहुत सारी चिड़ियाँ ऐसी हैं वो अपना अंडा कभी भी नहीं बना पाएंगी अगर धरती से ये स्नेल शेल्स विलुप्त हो गए, तो ये बात भी सुनने में आपको ज़रूर अटपटी लग सकती है। तो अगर मैं इन दोनों चीज़ों को विज्ञान की नज़र से या फिर केमिस्ट्री की नज़र से देखूं तो ये दोनों की दोनों जो चीज़ें हैं वो दोनों की दोनों चीज़ें हैं कैल्शियम। तो बहुत सारी चिड़ियाएँ ऐसी हैं जिनको अपना अंडा देने के लिए जब वो अंडा देने का उनका वक्त आता है तो उनके शरीर को जो कैल्शियम होता है उसकी थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो मैंने कभी भी किसी चिड़िया को एक केमिस्ट की दुकान पे जाके कैल्शियम की दवाई लेते हुए नहीं देखा। तो बहुत सारी बर्ड्स जो होती हैं वो अपनी कैल्शियम की जो ज़रूरत होती है उसको पूरा करने के लिए ज़मीन से छोटे छोटे स्नेल शेल्स खाती रहती हैं और ये जो स्नेल शेल जब उनकी बॉडी के अंदर जाते हैं तो वो डाइजेस्ट होके उस बर्ड के जो भी कैल्शियम की ज़रूरत है उसको पूरा कर देते हैं। तो देखिए किस तरीके से दो अलग अलग जीव एक दूसरे के ऊपर कितना ही निर्भर हैं। लेकिन हमारी एक प्रजाति यानी कि हम इंसान की वजह से ये रिश्ते में थोड़ी बहुत दरारें आनी शुरू हो गई हैं। तो बहुत सारे वैज्ञानिकों ने ऐसा पाया है कि जहाँ पे हम इंसान ने बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ बनाई हैं वहाँ पे बहुत सारी बर्ड्स की जो पॉपुलेशन है वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो गई। तो उसके पीछे का जब रीज़न उन वैज्ञानिकों ने देखा तो उन्होंने पाया कि उन फैक्ट्री से निकलने वाला जो भी केमिकल होता है वो ज़मीन के अंदर धीरे धीरे रिसना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से जो ज़मीन है वो बहुत ही ज़्यादा एसिडिक हो गई है और उस एसिडिक ज़मीन के अंदर जो स्नेल शेल्स हैं वो बहुत जल्दी घुलना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो बर्ड्स हैं उनको ज़रूरत मुताबिक कैल्शियम नहीं मिल पाता, इसीलिए वो अपने अंडे नहीं दे पाती। तो देखिए किस तरीके से हम जो इंसान हैं वो अपने आसपास के इन छोटे छोटे रिश्तों को ख़राब भी कर रहे हैं, लेकिन हमें धन्यवाद बोलना चाहिए इन छोटे छोटे और जीवों को भी जो बहुत ही खूबसूरती के साथ इन सभी के सभी रिश्तों को अभी भी बनाए हुए हैं। तो एक और ऐसा रिश्ता है जिसको सुनने के लिए हमें एक नई जगह के ऊपर जाना होगा। तो चलिए उस एक नई जगह पे चलते हैं और सुनते हैं एक और नई कहानी। वैसे तो जो चींटियां होती हैं वो कीड़ों की बहुत बड़ी दुश्मन होती हैं और वो कीड़ों को जिंदा या मरा हुआ देखते ही उनके ऊपर टूट पड़ती हैं। लेकिन अभी इस पेड़ के इस तने के ऊपर ऐसा होता हुआ बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा। यहाँ पे तो ऐसा लग रहा है कि ये जो कीड़े हैं ये इन चींटियों के आसपास बहुत ही मज़े से रह रहे हैं और दरअसल ऐसा हो भी रहा है। तो ये जो सफ़ेद सफ़ेद कीड़े हैं इनको हम स्केल इंसेक्ट्स कहते हैं। इन कीड़ों का जो खाना खाने का तरीका होता है वो बाकी कीड़ों से थोड़ा सा अलग होता है।
ये कीड़े अपने खाने को चबा के नहीं खा सकते। वो क्या करते हैं, वो इन पेड़ों को तनों को पियर्स कर देते हैं, यानी कि ये उनमें छेद कर देते हैं और इस तने में जो भी खाना जा रहा होता है वो उस खाने को खाते हैं। तो इस पेड़ में अभी जो भी पानी इस रूट्स के थ्रू ऊपर जा रहा है वो इस तने से होता हुआ ही जा रहा है और इन पत्तों में जो खाना बन रहा होता है वो भी इस तने से होता हुआ नीचे रूट्स तक जाता है। और ये जो खाना और पानी होता है ये बहुत ही प्रेशर से जा रहा होता है और ये जो छोटे-छोटे कीड़े होते हैं ये उस प्रेशर को संभाल नहीं पाते और वो जो खाना होता है वो छोटी-छोटी बूंदों के रूप में इन कीड़ों के शरीर से बाहर निकलता रहता है। वो जो छोटी-छोटी बूंदें होती हैं उनको हम हनी ड्यू कहते हैं और ये जो बूंदें होती हैं ये बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस तो होती ही हैं, साथ में ये बहुत मीठी भी होती हैं। और आपको तो पता ही है कि जो चींटियाँ होती हैं उनको मीठा कितना पसंद होता है, इसीलिए ये जो चींटियाँ हैं ये इन कीड़ों के आसपास मंडराती रहती हैं और उन छोटी-छोटी बूंदों को खाती रहती हैं। बदले में ये जो चींटियाँ होती हैं ये इन कीड़ों की हिफाजत भी करती हैं। अगर कोई बड़ा जीव इन कीड़ों को खाने के लिए आता है तो ये चींटियाँ उनके ऊपर टूट पड़ती हैं और उसको भगा देती हैं। इसी चीज़ को दिखाने के लिए मैं अपनी उंगली अभी इन कीड़ों के पास लेके जाता हूँ और देखते हैं ये चींटियाँ मेरी उंगली का क्या हाल करती हैं। तो अभी आपने देखा कि जब मैं अपनी उंगली इन कीड़ों के पास लेके गया तो इन्होंने मेरी उंगली का क्या हाल किया। तो ये ठीक हाल उन बाकी जीवों का भी करती हैं जो जीव इन सफ़ेद सफ़ेद कीड़ों को खाने के लिए आते हैं। तो इन दोनों रिश्तों के अंदर इन दोनों ही जीवों को फ़ायदा पहुंचता है, चींटियों को खाना और इन कीड़ों को बदले में इनसे हिफाजत मिलती है। धरती पे ऐसी बहुत सारी चींटियों की और भी प्रजातियां हैं जो इन कीड़ों के ऊपर इतनी ज़्यादा निर्भर हो चुकी हैं कि मान लीजिए जिस पेड़ के ऊपर ये सफ़ेद सफ़ेद कीड़े होते हैं, अगर वो पेड़ बीमार हो जाए तो ये चींटियां उन कीड़ों को उठा के एक नए ताज़े पेड़ों तक पहुंचा देती हैं। तो इस रिश्ते में इतनी ज़्यादा एक दूसरे की ऊपर ये डिपेंडेंट होती हैं। कुदरत में वैसे तो इसके अलावा जो अभी तक मैंने रिश्ते आपको बताए उनके अलावा ऐसे और बहुत सारे रिलेशनशिप्स हैं जिनको बनने में हज़ारों करोड़ों साल लगे, लेकिन हमारी एक प्रजाति की वजह से, यानी कि हम इंसानों की वजह से आज उन सभी के सभी रिलेशनशिप्स के अंदर बहुत ज़्यादा बदलाव हम देख सकते हैं। और बहुत सारी प्रजातियां तो ऐसी भी हैं जो अभी विलुप्त होने के कगार पे खड़ी हुई हैं। तो अब ये हम इंसानों के ऊपर ही निर्भर करता है कि हम बाकी जितनी भी रिलेशनशिप्स हैं उनको उसी तरह बनाए रखने में हम कितनी मदद कर सकते हैं।